सरकार ने टेलीकॉम सेक्टर के लिए ड्राफ्ट बिल 2022 को जारी कर दिया है। इसमें टेलीकॉम इंफ्रा, OTT सर्विस को टेलीकॉम सेक्टर के दायरे में लाने और स्पेक्ट्रम एलोकेशन पर पूरी फोकस है। पूरी डिटेल्स दे रहे हैं हमारे सहयोगी दानिश आनंद।
देखिए, सरकार ने draft telecom bill 2022 को रिलीज करा है और इस बिल के जरिए सरकार तीन पुराने लॉज को बदलकर एक नए एक्ट में कन्वर्ट करना चाहती है। तो ये ड्राफ्ट को ऐसे बनाया गया है कि ताकि जारी स्टेक होल्डर जितने भी हैं उनके लिए एक विन विन सिचुएशन हो। ज़्यादा यूजर्स की बात आती है उनके लिए केवाईसी नॉर्म्स को ट्वीक किया गया है और इन नॉर्म्स को ट्वीक होने से सरकार का एक यही मोटिव है कि अगर किसी व्यक्ति को एक अननोन नंबर से कॉल या मैसेज आता है तो वो ईजिली आइडेंटिफाई कर पाए कि उनसे कौन संपर्क करना चाहता है। और जहाँ तक इंडस्ट्री की बात आती है, इंडस्ट्री के लिए काफ़ी लाइसेंसिंग फ्रेमवर्क को सरकार ने ट्वीक करा है ताकि एक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सरकार इन पूरी इंडस्ट्री को प्रोवाइड कर सके। इसके अलावा सरकार ने इस ड्राफ्ट बिल में जो चेंजेस लेकर आए हैं उसके मुताबिक जो OTT सर्विस है वो भी टेलीकॉम इंडस्ट्री के एम्बिट में आना बहुत लाइकली है। इसके अलावा अगर हम इसका टाइमलाइन देखें तो सरकार का क्लियरली कहना है कि आने वाले 6 से 10 महीने में इस बिल को एक्ट में कन्वर्ट करने का पूरा प्रयास रहेगा। और सरकार का ये भी कहना है कि इस समय वो बिल्कुल एक जल्दी में नहीं है, वो हर किसी से हर किसी स्टेक होल्डर का इनपुट लेंगे और जिस तरह का उनको फीडबैक मिलेगा उसके बाद इस बिल को एक प्रॉपर एक्ट में बदला जाएगा। लेकिन ऑल ओवर अगर हम देखें तो सरकार ने draft bill telecom bill 2022 को बाहर निकाला है और इसको जल्द से जल्द सरकार चाहती है कि ये एक एक्ट बन जाए और जब ये एक एक्ट बन जाएगा उसके बाद जितने भी इंडियन यूजर्स का जो एक्सपीरियंस है टेलीकॉम सर्विसेज के यूज करने का, चाहे वो मोबाइल सर्विसेज हो चाहे वो इंटरनेट सर्विसेज हो, उसमें हम एक सेफ और एक सिक्योर एनवायरनमेंट की उम्मीद रख सकते हैं।